Good evening. किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी ने कई महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं और उनमें सबसे महत्वपूर्ण है एक देश एक बाजार नीति। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि एक देश एक बाजार नीति क्या है और इससे किसानों को क्या लाभ मिलेगा। लेकिन अगर आप गांव के रहने वाले हैं और मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे अपने गांव के जितने भी किसान हैं उन्हें ज़रूर शेयर करिएगा, उन्हें ज़रूर बताइएगा इस नीति के बारे में, इस योजना के बारे में। और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की नई नई जानकारियाँ, लेटेस्ट अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। केंद्र सरकार ने किसानों के लिए बुधवार को कई बड़े फैसले किए हैं। कृषि क्षेत्र में बड़े सुधारों का नाम देते हुए केंद्र सरकार ने तीन अध्यादेशों के मसौदों को कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दी है। इसके तहत देश का किसान अपनी उपज को अब कहीं भी बेच सकेगा। कृषि उत्पादों को आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के दायरे से बाहर कर दिया है और साथ ही साथ कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यानी ठेका खेती को कानूनी दर्जा मिल गया है। तो आइए जानते हैं इस अध्यादेश के और प्रावधान क्या हैं। प्रधानमंत्री जी ने अपने ट्वीट में कहा है, केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कई बड़े और महत्वपूर्ण निर्णय किए गए। फसलों की खरीद बिक्री को लेकर सभी बंदिशों को हटा दिया गया है, जिससे किसानों की दशकों पुरानी मांग पूरी हुई है। अब अन्नदाता देश में कहीं भी अपनी उपज को बेचने के लिए स्वतंत्र होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि सरकार के फैसले से किसानों को उत्पादन से पहले ही मूल्य आश्वासन की भी गारंटी उपलब्ध होगी। कृषि सेवाओं के अनुबंध से न केवल किसानों को अत्याधुनिक जानकारी मिलेगी, बल्कि उन्हें तकनीक और पूंजी की सहायता भी मिलेगी और इसके जरिए अन्नदाताओं का सशक्तिकरण और संरक्षण भी संभव होगा। तो और जानते हैं क्या-क्या फैसले लिए गए हैं कृषि क्षेत्र के संबंध में। तो इस संशोधन में ये व्यवस्था की गई है कि अकाल, युद्ध, कीमतों में अभूतपूर्व वृद्धि और प्राकृतिक आपदा जैसी परिस्थितियों में इन कृषि उपजों को कीमतों को नियंत्रित किया जा सकता है।
और अन्य स्थितियों में, सामान्य स्थितियों में कोई बंदिश नहीं रहेगी। हालाँकि मूल्य श्रृंखला वैल्यू चेन के किसी भी प्रतिभागी की स्थापित क्षमता और किसी भी निर्यातक की निर्यात मांग इस तरह की स्टॉक सीमा लगाए जाने से मुक्त रहेगी। इसमें कहा गया है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कृषि उपज वाणिज्य एवं व्यापार अध्यादेश 2020 को मंजूरी दी है। इससे किसानों के लिए एक सुगम और मुक्त माहौल तैयार हो सकेगा, जिसमें उन्हें अपने सुविधा के हिसाब से कृषि उत्पाद खरीदने और बेचने की आज़ादी होगी। अब ये भी जान लेते हैं कि पहले क्या स्थिति थी। इसके अलावा एक और अध्यादेश पर मंजूरी दी गई है, the farmers agreement on price assurance and farm services ordinance 2020। इस अध्यादेश की मदद से किसान और प्रोसेसिंग यूनिट और कारोबारियों के बीच करार आधारित खेती को बढ़ावा मिलेगा। मंत्रिमंडल के फैसले की घोषणा करते हुए कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा, मौजूदा एपीएमसी मंडियां काम करती रहेंगी, राज्य एपीएमसी कानून बना रहेगा, लेकिन मंडियों के बाहर अध्यादेश लागू होगा। मतलब अब किसान जो है मंडियों के बाहर भी अपनी उपज को बेच सकते हैं, वो जहां भी चाहें वहां अपनी उपज को बेचेंगे, उन पर कोई प्रतिबंध नहीं रहेगा। उन्होंने कहा कि पैन कार्ड वाले किसी भी किसान से लेकर कंपनियां, प्रोसेसर और एफपीओ अधिसूचित मंडियों के परिसर के बाहर बेच सकते हैं। मतलब कोई भी किसान जिसके पास पैन कार्ड है वो मंडियों के बाहर अपने उपज को बेच सकता है। खरीदारों को तुरंत या तीन दिनों के भीतर किसानों को भुगतान करना होगा और माल की डिलीवरी के बाद एक रसीद प्रदान करनी होगी। उन्होंने कहा कि मंडियों के बाहर व्यापार करने के लिए कोई इंस्पेक्टर राज की नहीं होगा, इंस्पेक्टर राज की समाप्ति हो गई है। और मंत्री ने कहा कि मंडियों के बाहर बाधा रहित व्यापार करने में कोई कानूनी बाधा नहीं आएगी। तो इस तरह से किसान अब मंडी के बाहर भी अपनी उपज को बेच सकते हैं और इससे उन्हें बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। तो ये थी नवीनतम जानकारी। आप अगर गांव के रहने वाले हैं तो कृपा करके इसे जो है अपने सभी किसान भाइयों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, उन्हें इसकी जानकारी दे दीजिएगा ताकि उन्हें इसका लाभ मिल सके। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay, thank you.